नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए मैथ का कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर के आया हूं और अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए देर ना करते हुए हम शुरू करते हैं दोस्तों। तो देखिए पहला प्रश्न, पहला प्रश्न आपका, दो संख्याएं एक और तीन के अनुपात में है, यदि इनका योगफल 240 हो तो इनका अंतर कितना है। देखिए दोस्तों सिंपल सा प्रश्न है, एक और तीन के अनुपात में है। अब इसको x मान लीजिए दोस्तों, और बोल रहा है इसका योगफल 240 है। योगफल मतलब जोड़ होता है दोस्तों। अब एक एक्स और थ्री एक्स जोड़ देंगे तो चार एक्स आ जाएगा दोस्तों, और ये 240। अब इसको काट दीजिए तो चार छक्के चौबीस, तो x बराबर बराबर क्या आया, तो 60 आया दोस्तों। अब बोला तो इनका अंतर कितना है, ये एक एक्स है, ये थ्री एक्स है, तो एक एक्स, चलिए थ्री एक्स निकाल देते हैं, थ्री एक्स बराबर तीन और एक्स का मान यहाँ पर आया है साठ आया, गुने साठ हमारा आ जाएगा एक सौ अस्सी। और फिर है एक एक्स है तो एक गुने साठ कर दीजिए, क्योंकि एक्स का मान हमारा साठ है, तो कितना आया साठ। अब बोल रहा है इसका अंतर, क्या बोल रहा है दोस्तों, अंतर। अब 180 में साठ घटाएंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा दोस्तों 120। तो सही आंसर क्या हुआ दोस्तों, तो ए नंबर हुआ। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए दूसरे नंबर प्रश्न को दोस्तों। दूसरा नंबर प्रश्न क्या रहा है आपसे, किसी व्यक्ति के आय तथा व्यय ग्यारह अनुपात दस के अनुपात में है, यदि प्रतिवर्ष वह नौ हजार रुपया की बचत करे तो उसकी मासिक आय कितनी है। देखिए दोस्तों कैसे बनेगा, सिंपल सा प्रश्न है। एक मिनट, दूसरा नंबर प्रश्न देखिए दोस्तों कैसे बनेगा। सो आय बोला आय तथा व्यय, इधर व्यय लिख दीजिए, कितना है ग्यारह और दस के अनुपात में, ये ग्यारह और ये दस के अनुपात में, इसको x मान लीजिए दोस्तों, बनाने में आसानी होगी आपकी। तो यदि प्रतिवर्ष वह नौ हजार रुपया बचत करता है, कितना नौ हजार बचत करता है। अब जब इनकम ग्यारह है, खर्च दस है, तो अंतर निकालेंगे, क्या निकालेंगे, अंतर। अंतर निकालेंगे तो एक आएगा दोस्तों, कितना एक आएगा। अब देखिए यहां पर बोल रहा है, देखिए यदि प्रतिवर्ष वह नौ हजार रुपये की बचत करता है और यहां बोल रहा है मासिक आय, तो एक वर्ष में कितना होता है, बारह महीना होता है दोस्तों। तो इसको हम जो बचत आ रहा है ये एक, उसको हम बारह से गुना कर देंगे, यानी हमारा बारह आ जाएगा।
अब क्या करेंगे दोस्तों, इसको x मान लीजिए, तो बारह एक्स, यहाँ x नहीं यहाँ x मानिए, एक मिनट दोस्तों। अब यहाँ बारह है, बचत इतना है, और यहाँ प्रतिवर्ष बचत बोल रहा है नौ हजार, कितना बोल रहा है नौ हजार, नौ हजार। यहाँ x मान लीजिए, नहीं भी मानिएगा तो ऊपर भी बन जाएगा, एक लिख दीजिएगा आप। अब इसको काटिए दोस्तों, जब इसको काटिएगा तो कितना बार में कटेगा, सो देखिए, तो बरसते चौरासी, कितना चौरासी, छः बचा बारह पच्चीस साठ, अरे एक जीरो, यानी एक्स बराबर हमारा कितना आया तो सात सौ पचास आया दोस्तों। यही हमारा आंसर हो गया। तो बोल रहा था उसका मासिक आय कितनी है, तो मासिक आय कितनी है दोस्तों, तो सात हजार पाँच सौ। एक मिनट एक मिनट, सॉरी सॉरी एक मिनट, अभी आंसर नहीं आया दोस्तों। अभी बोल रहा है कि मासिक आय कितनी है, तो आय देखिए यहाँ पे है ग्यारह है दोस्तों, तो आय आय बराबर ग्यारह एक्स, तो ग्यारह गुने सात सौ पचास कर दीजिए, और जब इसको गुना करेंगे तो हमारा कितना आएगा, तो हमारा बिरासी सौ पचास आ जाएगा दोस्तों। कितना आएगा, तो बिरासी सौ पचास आ जाएगा। ये हमारा आंसर हो गया। ये मिस्टेक हो गया था यहाँ पे, ये हमारा आंसर नहीं था। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। तो सही आंसर क्या हुआ, तो डी नंबर हुआ दोस्तों। चलिए अब तीसरे नंबर प्रश्न देखिए दोस्तों। तीसरा नंबर प्रश्न क्या रहा है आपसे, सात अनुपात ग्यारह के प्रत्येक पद में किस संख्या को जोड़ने पर अनुपात तीन अनुपात चार प्राप्त होता है। मैंने शायद इसको पहले पढ़ाया है दोस्तों, लेकिन चलिए रिपीट हो रहा है तो कोई बात नहीं, रिवाइज हो जाएगा आपका। सात और बटा में ग्यारह लिखिए। अब बोला प्रत्येक पद में किस संख्या को जोड़े, तो हम इसमें x को जोड़ देते हैं, इसमें भी x को जोड़ देते हैं। ये x जोड़ दिए दोस्तों, जोड़ने पर अनुपात तीन अनुपात चार हो जाए तो तीन बटा चार लिख दीजिए। अब ये तिरछा गुना होता है, ये तिरछा गुना होता है, तो चार को गुना कीजिए सात से, चार को सात से गुना जब करेंगे हम तो कितना आएगा, चार सत्ते अट्ठाईस आ जाएगा, और प्लस का चिन्ह दीजिए, चार को गुना करेंगे एक से तो चार एक्स आ जाएगा, बराबर तीन को गुना करेंगे ग्यारह से तो ग्यारह तिया तैंतीस, और प्लस का चिन्ह दीजिए, फिर तीन को एक से गुना करेंगे तो थ्री एक्स, ये हमारा एक्स इधर आ, थ्री एक्स इधर आ जाएगा दोस्तों। तो ये है जो दोस्तों, सो थ्री एक्स इधर आ जाएगा और चार एक्स में घट जाएगा।
तो थ्री एक्स में चार एक्स, सॉरी फोर एक्स में थ्री एक्स को घटाएंगे तो एक एक्स बचेगा और ये हमारा जो है अट्ठाईस जो है सो इधर चलाया जाएगा। तो तैंतीस में ये बराबर के बाद जाएगा, ये प्लस में है तो इधर जाकर के माइनस में हो जाएगा। तो तैंतीस में अट्ठाईस को घटाएंगे तो पाँच आ जाएगा दोस्तों। तो पूछ रहा था आपसे कि किस संख्या को जोड़ने पर अनुपात तीन अनुपात चार हो जाएगा, तो वो संख्या क्या माने थे हम, तो x माने थे। तो x बराबर क्या है दोस्तों, तो पाँच। यही हमारा आंसर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए चौथे नंबर प्रश्न दोस्तों, चौथा नंबर प्रश्न आपसे कर रहा है दो संख्याएं तीन और चार के अनुपात में है तथा इनका लघुत्तम समापवर्तक चौरासी है, एट्टी फोर है, इनमें से बड़ी संख्या क्या होगी। तो देखिए दोस्तों सिंपल सा प्रश्न है, आपको पेन भी उठाने की जरूरत नहीं इन प्रश्नों में दोस्तों। तीन और चार के अनुपात में और लघुत्तम समापवर्तक चौरासी है, तीन और चार है। अब क्या करेंगे हम, इसका LCM लेंगे, लघुत्तम समापवर्तक लेंगे। अगर लघुत्तम समापवर्तक अगर हम इसका लेते हैं तो कितना आ जाएगा, तीन और चार का बारह आ जाएगा। तीन और चार देखिए तो कितना आएगा, बारह आ जाएगा दोस्तों। LCM जब लेंगे तो कितना आएगा, तो बारह आ जाएगा। अब इनका LCM लिए तो कितना आया, बारह। बोल रहा है इनका लघुत्तम समापवर्तक चौरासी है, तो लघुत्तम समापवर्तक जब बारह आया, ये बारह लिखिए यहाँ पे, एक्स मान लीजिए, तो बारह एक्स बराबर चौरासी, एट्टी फोर। अब इसको काट दीजिए दोस्तों, इसको काटेंगे तो बारह सत्ते चौरासी, तो एक्स बराबर कितना आया, तो सात आया। अब पूछ रहा है आपसे इनमें बड़ी संख्या कौन है, तो बड़ी संख्या कौन है, तो चार है, यानी ये एक्स माने थे हम यहाँ पर चार एक्स, तो बड़ी संख्या बराबर, बड़ी संख्या बराबर ये चार एक्स, तो चार और एक्स का मान कितना आया यहाँ पे, सात आया। अब इसको गुना कर दीजिए तो अट्ठाईस आ जाएगा, यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो सही आंसर क्या आया दोस्तों, तो सी नंबर है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। देखिए पांचवें नंबर प्रश्न दोस्तों, पांचवा नंबर प्रश्न है, दो प्राकृतिक संख्याएं तीन अनुपात पांच के अनुपात में है तथा इनका गुणनफल इक्कीस सौ साठ है, इनमें से छोटी संख्या क्या होगी। तो आप यहां ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ये बोला गुणनफल इक्कीस सौ साठ है, तो क्या कीजिए, थ्री एक्स लिखिए गुना ये पांच एक्स लिखिए, और इसका गुणनफल फल कितना है, तो इक्कीस सौ साठ है। अब तीन और पांच को गुना करेंगे कितना आएगा, तो तीन पचे पंद्रह आया, और एक से इसको गुना करेंगे तो एक स्क्वायर आएगा दोस्तों। इक्कीस सौ साठ लिख दीजिए आप यहाँ पे। अब इसको काट दीजिए दोस्तों, अगर काटते हैं देखिए छोटा कर देते हैं थोड़ा सा, पाँच दिया पंद्रह, पाँच से काटा दोस्तों, और पाँच से इसको काटिए पाँचों के बीस, एक बटा पाँच दूनी पाँच दूनी दस, सॉरी पाँच या पंद्रह और पाँच दूनी दस। ये एक मिनट दोस्तों, बच्चा जो है थोड़ा सा, एक मिनट एक मिनट, कभी कभी रिकॉर्डिंग करते समय आ जाती है। देखिए दोस्तों, तो ये काट दिए, ठीक है। अब तीन से काट दीजिए इसको, तो तीन एकम तीन और तीन चौके बारह और तीन चौके बारह, ये कट गया। अब हमारा लेकिन एक्स स्क्वायर यहाँ बचा हुआ है दोस्तों, एक्स स्क्वायर ये बचा हुआ है, और जब हम स्क्वायर को हटाएंगे तो क्या होगा, ये रूट चढ़ जाएगा, ठीक है। तो हमारा x बराबर कितना आएगा, तो 144। यहाँ यहाँ नहीं चढ़ाते दोस्तों, चलिए यहीं चढ़ा देंगे, लेकिन यहाँ चढ़ा देंगे तो फिर ये हमारा जो है सो इसको तो हटाना ही पड़ेगा, आपको इसको हटा देना पड़ेगा। ये हट गया दोस्तों, ठीक है। तो हमारा क्या 144 आया। अब 144 का जब वर्गमूल लेंगे हम तो 12 आएगा, तो x बराबर हमारा कितना आया दोस्तों, तो 12 आया। अब जो है बोल रहा है कि इनमें छोटी संख्या क्या है, तो छोटी संख्या कितना है, थ्री एक्स है दोस्तों। तो थ्री एक्स बराबर थ्री गुने बारह, अब गुना कर देंगे, x का मान यहाँ पर आया है बारह आया है, अब गुना करेंगे तो बारह तिया छत्तीस, यही हमारा आंसर आ गया दोस्तों। तो सही आंसर क्या हुआ, तो थर्टी सिक्स हो गया दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए छठे नंबर प्रश्न दोस्तों, बोल रहा है दोस्तों यदि एक हजार को ए तथा बी में तीन अनुपात दो के अनुपात में विभक्त करें तो ए को प्राप्त होंगी, तो ए कितना प्राप्त होगा, यही बोल रहा है दोस्तों। अब देखिए ए और बी तीन अनुपात दो है, कितना है तीन अनुपात दो, ए और बी तीन अनुपात दो में विभक्त करें तो ए को कितना प्राप्त होगा। थोड़ा सा टाइपिंग में मिस्टेक हुआ है दोस्तों। तो ए जो है ये तीन है, ये दो है, इसको जोड़ देंगे तो पांच हो जाएगा दोस्तों। अब पांच में ए के बारे में बोल रहा है तो एक यहाँ कितना है, तो तीन है दोस्तों, यहाँ तीन लिखिए, पांच में तीन प्राप्त होता है तो एक हजार में कितना प्राप्त होगा, तो एक हजार। अब इसको काट दीजिए दोस्तों, तो पांच दूनी दस और दो जीरो, अब दो को दो सौ को तीन से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, तो छह सौ आएगा दोस्तों। यही हमारा आंसर आ गया। तो सही आंसर क्या हुआ, तो सी नंबर हुआ दोस्तों। दोस्तों अगर आप लोग पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते होंगे तो आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर लें, और कहीं कोई दिक्कत हो मैथ में तो आप जो है सो टेलीग्राम पे व्हाट्सएप कर दें, सॉरी टेलीग्राम कर दें फोटो खींच करके मैथ का, तो मैं वहाँ कोशिश करूँगा टाइम निकाल करके आपको सॉल्व कर देने का। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं।
अब देखिए सातवें नंबर प्रश्न दोस्तों, सातवां नंबर प्रश्न है, साढ़े सात सौ रुपया को ए बी सी में इस प्रकार बांटा गया कि ए बी पाँच और दो के अनुपात में तथा बी सी सात और तेरह के अनुपात में, इनमें से एक का भाग कितना है सो पूछा है। अब इसका सिंपल सा ट्रिक है दोस्तों, ए अनुपात बी लिखे, अब ये लिखे, उसके बाद है बी अनुपात सी, तो बी के नीचे बी लिखेंगे, बी अनुपात सी। अब हम क्या करेंगे, देखिए इसको इस बी को इधर बढ़ा देंगे और ये जो खाली स्थान है जहां खाली रहेगा उसके बगल वाले को बढ़ा दीजिए, ये बी के यहाँ बढ़ा दीजिए, बस यही करना है दोस्तों। अब ये बी हमारा पाँच और दो है तो ये पाँच लिखे और ये दो लिखे, यहाँ ए बी सी लिख दीजिए, ए बी सी, ये ए और ये बी पाँच और दो है और यहाँ बी और सी सात और तेरह है, तो बी के नीचे बी लिखिए, ये सात हो गया और ये तेरह हो गया, कितना हो गया तो तेरह हो गया दोस्तों। अब यहाँ जो है खाली स्थान है, जब ये खाली स्थान तो इसको इधर बढ़ा देना है तो ये दो हो जाएगा, और जब इधर खाली स्थान तो इसको इधर बढ़ा दीजिए। अब इसको गुना कर दीजिए, तेरह दूनी छब्बीस, सात दूनी चौदह, और ये कितना आएगा सात पच्चीस पैंतीस, कितना है दोस्तों पैंतीस, चौदह और छब्बीस, इतना आया। अब इसको जोड़ दीजिए दोस्तों, कितना आएगा सो देखिए यहाँ जोड़ते चलिए, छः चार दस, दस पाँच पंद्रह, उसके बाद क्या हुआ दो एक तीन, तीन एक छः एक सात, पचहत्तर आए दोस्तों। और पचहत्तर यहाँ एक्स मान ली, पचहत्तर एक्स बराबर सात सौ पचास, कितना सात सौ पचास, तो एक्स बराबर कितना होगा तो दस होगा दोस्तों, ये दस हो गया। तो बोल रहा है इनमें एक का भाग कितना है, एक का भाग हमसे पूछा जा रहा है, तो एक का भाग यहाँ कितना है देखिए, तो ये माने थे ना यहाँ ए, ए का भाग पैंतीस है दोस्तों, तो एक का भाग पैंतीस, तो इसको दस गुने पैंतीस कर दीजिए, देखो गुना करेंगे तो कितना आएगा तीन सौ पचास आएगा दोस्तों। ये हमारा आंसर आ गया। तो सही आंसर क्या आया तो डी नंबर आया दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए आठवें नंबर प्रश्न दोस्तों, आठवां नंबर प्रश्न है 530 को ए बी तथा सी में इस प्रकार बांटा गया है कि ए को बी से सत्तर रुपया अधिक मिले तथा बी को सी से अस्सी रुपया अधिक मिले, इनके भागों का अनुपात कितना है सो आपसे पूछ रहा है दोस्तों। सिंपल सा प्रश्न दोस्तों, टेंशन ले, लेने की जरूरत नहीं है। चलिए एक मिनट थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ इसको।
दोस्तों इस तरह के प्रश्न में आप एक चीज ध्यान दीजिएगा। देखिए यहाँ बोला तीन भागों में बांटना है ए बी सी। अब यहाँ हम ए बी सी लिख लेते हैं पहले, ए बी और सी ये लिख लिए दोस्तों। तो सबसे पहले सी से आप काम करवाइए, सी को उठाइए दोस्तों। जैसे बोल रहा है ए बी से सत्तर रुपया अधिक मिले, बी सी से, बी को सी से अस्सी रुपया अधिक मिले, तो बी को सी से अस्सी रुपया अधिक मिले तो सी को कितना मिला होगा? तो इसको मान लीजिए आप सौ मान लीजिए, सी को सौ मिला और बी को यहाँ बोल रहा है सी से अस्सी रुपया अधिक मिला तो ये एक सौ अस्सी मिला होगा। फिर बोल रहा है दोस्तों ए को बी से सत्तर रुपया अधिक मिला, ए को बी से, तो बी जब हमारा एक सौ अस्सी है तो एक सौ अस्सी में सत्तर और जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा हमारा, तो दो सौ पचास आ जाएगा दोस्तों। तो ए को कितना मिला, तो अढ़ाई सौ मिला दोस्तों। अब इसको काट दीजिए यहीं पर, ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो, ये कट गया। अब हमारा कितना बचा, दस, अठारह और पच्चीस, पच्चीस दस पैंतीस, पैंतीस और अठारह कितना हो जाएगा, तिरपन हो जाएगा दोस्तों। कितना हो जाएगा, तिरपन, पैंतीस, हाँ तिरपन हो जाएगा दोस्तों, तिरपन। अब तिरपन एक्स मान लीजिए, तो बांटना कितना है हमको, पाँच सौ तीस रुपया दोस्तों। तो तिरपन एक्स बराबर पाँच सौ तीस, तो एक्स बराबर ये काट दीजिए, कितना बार में, दस बार में कट गया। अब बोल रहा है इनके भागों का अनुपात कितना होगा, एक्स बराबर दस आया, इसको आप एक्स मान सकते हैं या एक यहाँ हम लिखते चलेगा, चलिए यहाँ एक्स मान लीजिए, ठीक है। अब इनका भागों का अनुपात कितना आएगा सो देखिए, तो ये पच्चीस है, तो पच्चीस दही है, चलिए लंबा कर देते थोड़ा, पच्चीस गुने दस, फिर है अठारह गुने दस और फिर है दस गुने दस। अब तीनों में जब दस दस है इसको आप काट दीजिए, ये काट दीजिए, ये काट दीजिए, ये काट दीजिए और इसको डायरेक्ट लीजिए, पच्चीस, अठारह और दस, यही हमारा आंसर आ जाएगा दोस्तों। तो सही आंसर क्या आया, तो डी नंबर आया दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब नौवें नंबर प्रश्न देखिए दोस्तों। नौवां नंबर प्रश्न क्या रहा है, किसी धन के को ए बी तथा सी में तीन पाँच सात के अनुपात में बांटा गया है। यदि सी का भाग ए के भाग से सोलह सौ रुपया अधिक हो तो बी का भाग कितना है? चलिए देखिए दोस्तों, सिंपल सा प्रश्न है। ए बी सी है, ए बी सी है और ये जो है तीन पाँच सात है, कितना है, तीन है, पाँच है और सात है। अब बोला सी का भाग ए के भाग से सोलह सौ अधिक है, सी का भाग जो है ए के भाग से अधिक है, तो अधिक कितना है, अधिक जो है यहाँ चार है, कितना है, तो चार है दोस्तों।
नौ इसको चार है और चार बराबर ये सोलह सौ बोल रहा है, कितना? सोलह सौ। तो एक बराबर कितना आएगा? तो चार चौके सोलह सौ, या एक्स भी मान सकते हैं इसको, एक्स मान लीजिए, ठीक है, इसको भी यहाँ एक्स एक्स मान लीजिए। तो एक्स बराबर कितना आया? तो चार सौ आया दोस्तों। तो बोला बी का भाग कितना है? तो बी कितना है? तो पांच एक्स है। तो पांच एक्स बराबर कितना हो जाएगा? पांच, और एक्स का मान यहाँ कितना आया है? तो चार सौ, चार सौ यहाँ लिख दीजिए, बराबर चार पचे बीस, यानी दो हजार रुपया दोस्तों। यही हमारा आंसर आ गया। बी का भाग कितना आया? तो दो हजार, यही हमारा आंसर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। अब देखिए दसवें नंबर प्रश्न दोस्तों, दसवां नंबर प्रश्न है, एक व्यक्ति के खर्च और बचत का अनुपात छब्बीस अनुपात तीन है। यदि उसकी मासिक आय चौदह हजार पाँच सौ है तो उसकी मासिक बचत कितनी है? चलिए देखिए, थोड़ा क्लियर कर देते हैं दोस्तों। देखिए कैसे बनेगा। सो यहाँ बोला है व्यक्ति की खर्च और बचत, यहाँ खर्च और ये बचत, तो खर्च छब्बीस है और बचत कितना है? तो तीन है। तो कुल आय कितना होगा? कुल आय, कुल आय ये सब जोड़ दीजिए तो कितना हो जाएगा? उनतीस हो जाएगा। अब यहाँ कुल आय भी लिख दीजिए आप, कुल आय, इसका कुल आय कितना बता रहा है? चौदह हजार पांच सौ, चौदह हजार पांच सौ हम लिख दिए। अब यहाँ उनतीस बराबर जो है कुल आय कितना है? यहाँ कुल आय बता रहा है उनतीस और यहाँ कुल आय कितना बता रहा है? चौदह हजार पांच सौ। यहाँ बराबर के चिन्ह दे दिए। अब इसको क्या कीजिए आप, इसको आप एक्स मान लीजिए, तो उनतीस से काटेंगे तो ये पांच बार में कट जाएगा दोस्तों। उनतीस नहीं होता है दो सौ नब्बे, उसका आधा होता है एक सौ पैंतालीस, ठीक है। तो पांच बार में कट गए, दो जीरो दो जीरो यहाँ चढ़ा दिए, तो एक्स बराबर कितना आया? तो पाँच सौ आया दोस्तों। अब बोला उसका मासिक मासिक आय चौदह हजार पाँच सौ है, तो उसकी मासिक बचत कितनी है? तो मासिक बचत कितनी है, या एक्स मान लीजिए दोनों को, ठीक है। तो बचत हमारा थ्री एक्स है, तो थ्री एक्स बराबर तो थ्री गुने ये पाँच सौ कर दीजिए, एक मिनट, एक दिन दिखाऊंगा मैं आप लोगों को वीडियो कैसे बनाता हूँ मैं यहाँ से। आप लोग अगर कमेंट कीजिएगा तो बताऊंगा आप लोग को, दिखाऊंगा लाइव करके कि मैं वीडियो कैसे बनाता हूँ। सो ये तो पाँच या पंद्रह सौ हो जाएगा। यही हमारा आंसर हो गया दोस्तों। तो उसकी मासिक बचत कितनी है, यहाँ थ्री एक्स था तो वही थ्री एक्स लिख करके इसको एक्स बराबर पाँच सौ आया था, गुना कर दिया तो पंद्रह सौ, यही हमारा आंसर आ गया। दोस्तों अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दे दोस्तों। चलिए अब कल सुबह मिलते हैं। Thank you.